शीरी कर्शन चाहित मानस एपिसोड पंद्रे भारतिय दर्शन सहित उदित हुए ब्रजधाम जगत्य पतिक्रशन चंद्रपद जैशनम शंकरहर्यों जैजैघर्शाम पावन वसुंध्रा अवतरे प्रभुरूप मानव धार के दीपार्थ को संजीवनी गीता के बचन उचार के आगम नेगम मैं जो नहीं वो बचन कहे उद्धार के न्यामक बने प्रभु धर्म के अरुप्रनेता संसार के भगवान कृष्ण को पूरा विश्व मानता है क्योंकि वो पूरे विश्व के प्रणेता बने कार्म और योकाप देश दे करके वो करमेश्वार और योगेश्वार भी कहलाए पिछली बार श्रीकृष्ण ने गोपियों के वस्तरहरन किया था और इस शीख दी थी कि जल भगवान का पांचमा अंग है क्योंकि भैसे भूमी गैसे गगन वैसे वायू ऐसे अगनी नैसे नीर भगवान किसी व्यक्ती का नाम नहीं है इनी पंश्तत्तो का नाम है तो गोपिकाओं ने कहा था कि प्रभू तुमने हमें लज्जित करके सीख दी कभी रास तो हमें दिखाना था तो रास के लिए बचन दे दिया था सिरी कृष्ण ने तो उस बचन को निभाया और ये कहा कि गोपियो सुनो पवित्र प्रेम संसार में सबसे अच्छी बस्तू है और वो ईश्वर अत्वा ईश्वर तुल वेक्ति से ही पवित्र प्रेम करना चाहिए शर्व स्रेष्ट प्रेम पवित्र प्रेम है और माता का प्रेम दोलार कहलाता है बेहन का प्रेम इसनेह कहलाता है और पत्नी का प्रेम प्यार कहलाता है इसके भी कई रूप है तो पवित्र प्रेम यानि पावन प्रेम सर्वस्रेश्ट है यदि ये वीडियो आपको पसंद आये तो स्वेम देखें और दोस्तों से भी सेर करें तो प्रेम सुखद या निभूती है प्रेम ही जग्यानन जीवन सुना प्रेम बिन्बाटो प्रेमानन्द जगत पतिक्रिस्न चंद्रपद जैश्रणम संकरहरियों जैजैबलराम प्रेम एकता मूला धारा संगता है यद होए सहकारा देश समाज प्रेम होए ब्रदी विक सिंग विक सित संग होए सम्रधी जहां प्रेम सर्व पूरण आसा होई राष्ट तेह सिरी प्रिकासा बिना प्रेम जग घरना ही भावा बढ़े इरसा और दुरावा इरसा भाव रिपुता ले आई रिपुता महा विनास कराई बिना प्रेम एश्रस्टी नाई प्रेम सकल निद्य जगताई एक विधापत भक्त दिखाई प्रेम ही जीवन रुचिर बनाई प्रेम पावन प्रेम इशकारूपा परमानंद परमात्म स्वरूपा पावन प्रेम और भक्ति मिल जब हो एकाकार तो आत्म मिलन परमात्म से हो जाए स्वीकारूपा जगत्य पति क्रिशन चंद्रपद जैसनम संकर हरियो जै जै घन शाम प्रेम शुखद अनभूती है एहसास है और प्रेम ही संसार का अनंद है प्रेम के बिना ये जीवन सुना है और प्रेम प्रकृति प्रदत प्राणी के लिए उपहार है प्रेम से प्रेम ही एकता का मूल अधार है और प्रेम ही सहकारता का अधार है जिस परवार में सहकार होता है वो परवार स्वर्ग होता है देश समाज में यदि प्रेम की ब्रद्धी होती है तो वही समाज और देश विक्सित भी होता है जहां पर प्रेम है वहां पूर्ण आसाएं होती है और जिस राष्ट में प्रेम है वहां लक्षमी का वासा यानि शिरी प्रिकासा भी होता है और बिना प्रेम के तो जग में घरना के भाव हैं यह प्रेम नहीं है तो इड़सा है तो इड़सा के बनस्पत प्रेम अच्छा होता है इड़सा बुरी इसलिए होती है कि वो रिपुता के भावलाती है सत्रता के भावलाती है और रिपुता महाविनास कराई यानि कि सत्रता से महाविनास होता है जैसे महावारत के उद्ध में महाविनास हुआ और अन्य उद्धों में बिनास होता है बिना प्रेम ये इशरष्टी नहीं बिना प्रेम के इशरष्टी नहीं है और प्रेम सकाल निदिया जगता ही प्रेम ही संसार की सबसे बड़ी निदिया निखा जान सत्चित का रूप है आनंद का रूप है और सत्चित क्या है जो सदैव हो चित में वास करे आनंद के साथ रहे वही इश्वर है अर्थात ब्रह्म पून से पून निकलता है और पून ही शेश रहता है इसी प्रकार हम आत्माएं परमात्मा का अंश हैं कैसे हैं जैसे बनती मात सिसू की जननी पून सिसू पून ही स्वै बननी जिस प्रकार से एक माता अपने पुत्र को या सिसू को जनन देती है तो सिसू पून रहतार वो स्वैम पून रहती है तो प्रेम संसार में शर्व श्रेश्ट वस्तू है आत्म मिलन परमात्म से तब होए उत्सब एक्सवयम जब आत्मा का मिलन परमात्मा से होता है तो एक उत्सब होता है यहां श्री कर्शन को परमात्मा रूप माना गया है और गोपियों को आत्मा माना गया है हर आत्म को परमात्म से मिलते हैं हरी निरामयम तो हर आत्म को निर्दोष भगवान की प्राप्ति होती है जसे कल्पना मन मेरा चीतस दर्स होई करुणा मयम अनिभूत परमानंद की मन रहने को संजयम तो फिर परमात्मा की और परमात्मा के साथ साथ परमानंद की महानानंद के निभूती होती है तो इसलिए हे गोपिक आओ आओ मेरे साथ आज रास रचाओ ये प्रेम का आज माहौल बनेगा अच्छा होगा संसार देखेगा संसार इसे आगे भी याद रखेगा और मेरी ये लीला मेरी और आपकी लीला सदैब आने वाले योगों में जिसे कल योग भी कहते हैं होगी तो प्रमदत्रास करो ममसंगा जस पयोद पाहर सित गंगा आप हे गोपियों आप मुझे मैं इस परकार से मिल जाओ जैसे संद्र में गंगा मिल जाती है कृष्णई माया आयस दीनी महारास तयारी कीनी तब श्री कृष्णई माया को अग्या दी और कहा के माया तुम महारास की तयारी कर दो और एक चबूतरा बनाओ और सब कुछ गोपी क्रेशन कना ही और सभी लोग निधीवन में पहुँच गए राधा और गोपियां भी वहां थी आज भी निधीवन में वहां के निवासी ये बताते हैं कि रात को राधा क्रेशन आते हैं और राधा सोता है और उन्हें कोई देख नहीं सकता यदि कोई वक्ति उन्हें देखने की कोशिस करता है तो या तो वो बेहुस हो जाता है अथवा उसकी मृत्यू भी हो जाती है तो निधी बन में एक ऐसा इस्थान है जहां कृष्ण का रास प्रशिद्ध है वो आज भी होता है किवदंती के अनुशार आज भी होता है बनाम चबूत्रा मंदला कारा बहुविद सजा दिया दोवारा तो भो सुन्दर चबूत्रा माया ने बना दिया और उसे सजा दिया उस पर हीरे मोती जड़ दिये सुन्दर बना दिया चकमक करेराश बन प्रभु बन रसिया गौल सक्खा गोपिन मन वसिया नक्षिक सजधज गोपी आईं कानहा मन को परम सुहाईं और नक्षिक सजध श्रंगार करके गोपिया आईं जो कृषिन के मन को बहुत अच्छी लगी और उन गोपियों के बीच में सिरी कृषिन बाश्रुई ले करके आ गए हैं बंसी धुन दिधिवन गुन जाई ब्रज मंडल प्रभुधूम मचाई बजा पखावच और मरदंगा बीणा मधुर साज संग संगा और बाश्रुई की धुन सब से पहले गुन जाई गई उसके बाद पखावाच मरदंग बीणा सा मधुर साज बजने लगा तो गीत संगीत है मधुरतम गाएं गोपी ग्वाल तत थयानत पर थिरक रहे नंद लाल जगत पते क्रिस्न चंद्रपद जैसर्णम शंकर हर्योम जैजै घनशाम पावन ने रखकर प्रेम को ममता का मोल चुका रहे करेरास ब्रजबालाओं संग पीऊश घट जलका रहे कृष्ण भगवान ब्रजवालाओं के साथ में अम्रत के घड़े चलका रहे हैं मम्ता का मौल जो माता पितार गोपियों को दिया था उसे आच्चुका रहे है दो प्रिये जन्मिल आत्म को परमात्म से हैं मिला रहे भूलो को आकर क्रेश्ण राधा प्रेमे जोते जला रहे और दो प्रिये जन्मिल आत्म को परमात्म से मिला रहे हैं पित्थवी लोग पर आकर के राधा और क्रेम की जोती यानि प्रेम के दीपक जला रहे हैं प्रेम का वातावन है और कैसा प्रेम है पवित्र प्रेम जो प्रभू और भक्त के बीच होता है जो माता पिता के बीच पुत्र का होता है जो बेहन के साथ भाही का होता है ऐसा पवित्र प्यार है हमशे प्रभु ने प्रीत निभाई मान हो रंक महान धिपाई निश्चल मन आई ममका जा छाणी लोक वेद की लाजा और कृष्ण के पास गोपियां आ गई और गोपियों ने भी मान हो महान खजाना पा लिया परंतु सब का मन निश्चल ही है और गोपियों ने लोक लाज और मद्यादा को भी त्याग लिया है अब कना ने माया का वहन किया और माया के द्वारा जितनी वहाँ गोपियां थी उतने ही अपने रूप बना लिये जेती गोरी सब द्वै हाथा तेनी के मध एक ही साथा द्वै गोरी बिचनंद के सोरा दम के दामिन जस चहोरा और दो गोरीओं के दो गोपियों के बीच में एक क्रशन पिरतेग गोपी के बीच में एक क्रशन यानि कि क्रशन ने उतने ही लगभग रूप बना लिये जितनी की वहाँ क्रशन का काला रंग है और गोपियां गोरी है वो ऐसे सोभामान हो रही है जैसे स्वान निल्बरी की माला सोभित होती है जूम जूम आनन्दित साजा बजे एक संग मिर्दंग और बाजा और महारास होना हो गया सभी जूम जूम के निर्थ कर रहे हैं और साजेई सभी बाजे एक साथ बजने लगे प्रेम ही सच्ची भक्ति है प्रेम ही है मधुबास प्रेम ही निर्मल कामोना प्रेम ही है सन्यास जगत पाते कृष्ण चंद्रपद जैसर्णम भंकर हरियोम जै जैगहन श्याम तो प्रेम ही सच्ची भक्ति है प्रेम ही कामना है और प्रेम ही मधुबास है प्रेम ही निर्मल काया और मधुबास है यही सन्यास है बंसी की धुन में क्रिश्न ऐसे जूम रहे हैं जैसे नवजात सिसू अपने प्रतिबंब को पानी में देखकर के अपनी सकल को देखकर के प्रसन होता है नेजे भार्या संग चड़े विमाना सुर्पत बिरंचे द्रसे लखेनाना अब भगवान शिरी कृष्ण का रास देखने के लिए ब्रह्मा विश्णू रूप में तो श्वैमी थे ब्रह्मा महेश इंद्र इत्यादी सभी देवता उस द्रसे को देखने के लिए चल दिये उमा पती संग उमा विराजें उमा पती संग उमा विराजें सर्ब देववा रास को राजें शुरुबाला वियम सुमन बर्शाना ब्रज नहीं जर्मी अब पच्छताना और पारवती शिव के साथ हैं इंद्र के साथ इंद्राणी हैं ब्रह्मा के साथ ब्रह्मानी हैं इस प्रकार से वेश बदल के सारी सुर्बामा यानि देवों की इस्तरियां आ गई हैं और क्रिशन के दर्श को रेक अलोकिक दर्श को देख करके रास को देख करके बड़ा आनंद महान आनंद माना और पस्ता रही है कि हम क्यों ब्रज में नहीं जनमी यदि ब्रज में हम जनमी होती तो हम भी कृष्ण के साथ इस आनंद को महानंद को प्राप करती है हम महारास में सामिल होती है देव लोक से सुर्तियानी सची सारदारमा भवानी और देव लोक से सची स्वरसती इंद्रणी लक्ष्मी पारती सभी सुर्बामा यानि देव पत्नी आई हुई हैं और उने कृष्मी के बाल रूप का नटखट रूप का ऐसे दर्श देखा जैसे मदारी बंदर कुर चाता है यानि मदारी के हाथ मंदर नासता है इस परकार से शीरी कृष्मी गोपियों के साथ नित्य कर रहे थे राधा बनिता ब्रंद महों सहज लगे कमनी भव्य छवी गोपुन रहे सु सुमातिय कमनी जगत पते कृष्न चंदर पद जैसरणम शंकर हरियों जै जै बलराम छवी मधोर स्वर मैसाज पर गावें सो मंगाल कामनी अते भाव वैसाजें गोपिका प्रभु प्रभु तेज वो है इभावनी जब जूम नाचे राधे का तोवन प्रिया बिल जामनी रुचरे नूपर लले ते कंगान ताल गीत हैं गावनी तो बड़ा ही सुन्दर रास हो रहा है और नारिया सो मंगल गीत गा रही है राधा उन गोपियों के बीच में महरानी जैसी सोभायमान है और जूम करके नाच करके आनन्द ले रही है सब अच्छे मंगल गीत गा रही है तो इसको हम एक भजन के रूप में प्रसोत कर सकते हैं पावन प्रीत प्रभूगो पिनसंग निद्वन रास रचाई क्रेश्ट रहे अमोरत घट चलकाई पावेत्र पिती के साथ निद्वन में भगवान क्रेश्ट अम्रत के घड़े चलका रहे है यह परमानन की प्राप्ति वहां रास में हो रही है आताम को प्रमात्म से वह श्री क्रेश्ट जी मिला रहे आंतम से परमातम को वो स्रीकरसंजी मिला रहे आकर के भू लोग प्रभूजी जोत प्रेम की जला रहे लोग लाज मर्यादा को तज गोपी संग में आई क्रेश्न रहे अमोरत घाट चालकाई जितनी गोपी उतने स्याम जी रूप बनाया कानाने हर गोपी के बीच क्रेश्न एक बहुरूप बनाये कानाने जैसे छोटा बच्चा निश्चल मन का होता है पवित्र मन का होता है जिसे कि कहते हैं भगवान का रूप है नवजात सिसून स्चल हो जैसे तस निर्मल मन लाई क्रेश्ट रहे अमोरत घाट चलकाई सब्साज पर जूम के नाचें गोपिन के संग राधा जी मुली धुल पर मस्थ रखते राधा के संग काना जी भक्ती प्रेम का पावन संगम आतम परमातम मिलाई क्रेश्ट रहे अमोरत घाट चलकाई देव लोग से रास देखने आई सची सार्दा ब्रह्माणी उमापती संग उमाबिराजें और इंदर संग इंदराणी लक्षमी पत्राधा कन्रत लख सुर्बाना मुसकाई क्रेश्ट रहे अमोरत घाट चलकाई राधा क्रेश्ण चारित अते पावन राधा क्रेश्ण चारित अते पावन मंगल में अतसीय मन भावन बोलो क्रेश्ण भगवान गीजे